Hlw friends, आज हम बात करेंगे class 12 chemistry का chapter 1 विलयन सॉल्यूशन, जिस पे हम लोग देखेंगे परासरण दाब निर्धारण की बर्कले और हार्टले विधि। ठीक है, बर्कले हार्टले विधि द्वारा परासरण का दाब का निर्धारण कैसे होता है पूरा चित्र सहित बहुत ही आसानी से इसे समझेंगे। तो यार एकदम आसान टॉपिक है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है, तो यार प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखना। तो चलो बात करते हैं परासरण दाब का निर्धारण कैसे चित्र सहित हम लोग देखेंगे। ठीक है, तो देखो ये जो परासरण दाब निर्धारण की विधि है बर्कले और हार्टले द्वारा दी गई है। तो यार प्लीज वीडियो को आखिरी तक देखना। तो चलो इसे देखते हैं, पहले क्या करो थ्योरी पढ़ते हैं फिर आगे समझते हैं। तो देखो बर्कले और हार्टले, बर्कले एंड हार्टले 1904 द्वारा प्रस्तुत विधि एक अप्रत्यक्ष विधि है। बर्कले और हार्टले द्वारा क्या ये जो विधि दी गई 1904 में दी गई और यह एक अप्रत्यक्ष विधि है। ठीक है, इस विधि में अर्धपारगम्य झिल्ली द्वारा विलायक से पृथक विलयन पर बाह्य दाब लगाया जाता है और विलायक के अर्धपारगम्य झिल्ली में होकर विलयन में प्रवेश होने को रोकने के लिए विलयन पर लगाया गया आवश्यक बाह्य दाब ज्ञात किया जाता है। देखो आपको बता दें ये जो आपकी परासरण दाब होता है इसे देखो नीचे पढ़ लो फिर बताते पूरा। तो देखो परासरण को रोकने के लिए विलयन पर लगाया गया आवश्यक अतिरिक्त दाब विलयन का परासरण दाब कहलाता है। ठीक है, देखो परासरण दाब, तो ये जो आपकी विधि है परासरण दाब निर्धारण की विधि है। तो देखो आपका मान लो कोई विलायक है, ठीक है, विलायक जो है अर्धपारगम्य झिल्ली, देखो इसके पहले वाले वीडियो में हमने परासरण और परासरण दाब पूरा देखा हुआ है। ठीक है, तो आपको समझा देना है और अगर वो वीडियो देख लोगे तो और अच्छे समझ में आएगा। देखो विलायक है जो वो अर्धपारगम्य झिल्ली से होकर जब विलयन की ओर गुजरता है तो यह क्रिया ही परासरण कहलाती है। क्या विलायक का अर्धपारगम्य झिल्ली से होकर विलयन की ओर प्रवाह परासरण कहलाता है। ठीक है, विलायक का अर्धपारगम्य झिल्ली से होकर विलयन की ओर प्रवाह क्या कहलाता है, परासरण। देख सकते हो अर्धपारगम्य झिल्ली द्वारा विलायक से पृथक विलयन पर बाह्य दाब लगाया जाता है। ठीक है, और विलायक के अर्धपारगम्य झिल्ली में होकर विलयन में प्रवेश को रोकने के लिए ही आपका परासरण दाब होता है। देखो ये जो विलायक अर्धपारगम्य झिल्ली से होकर विलयन की ओर प्रवाह है इसका ये परासरण कहलाता है। और अगर आपको इसे रोकना पड़े तो आप कैसे रोकोगे, इस पर एक बाह्य दाब लगा के, इस पर अगर बाहर से हम दाब लगा दें तो ये क्रिया परासरण की रुक जाती है और ये परासरण दाब कहलाता है। ठीक है, तो यही बात कही गई है, ये जो आपका परासरण दाब है इसी बाह्य दाब को आपको ज्ञात करना है इस विधि द्वारा। तो इस विधि में अर्धपारगम्य झिल्ली द्वारा विलायक से पृथक विलयन पर बाह्य दाब लगाया जाता है। ठीक है, जो परासरण की क्रिया इसे रोकने के लिए लगाया जाता है। और विलायक के अर्धपारगम्य झिल्ली में होकर विलयन में प्रवेश होने को रोकने के लिए, ठीक है, विलायक अर्धपारगम झिल्ली में होकर विलयन में प्रवेश होने को रोकने के लिए विलयन पर लगाया गया आवश्यक बाह्य दाब ज्ञात किया जाता है। ठीक है, ये जो आपका विलायक का विलयन की ओर प्रवाह है, इसे रोकने के लिए ही बाहर से एक जो दाब लगाया जाता है, उसे ही इस विधि द्वारा हम ज्ञात करेंगे। ठीक है, तो ये बात है कि आपका जो इस विधि में अर्धपारगम झिल्ली द्वारा विलायक से पृथक विलयन पर बाह्य दाब लगाया जाता है और इसी दाब को हम लोग ज्ञात करेंगे बर्कले और हार्टले की विधि द्वारा। तो चलो देखते हैं, पूरा अच्छे से समझते हैं। तो पहले देख लो, बर्कले और हार्टले द्वारा प्रत्यक्ष विधि है ये एक, ठीक है। इस विधि में अर्धपारगम झिल्ली द्वारा विलायक से पृथक विलयन पर बाह्य दाब लगाया जाता है और विलायक के अर्धपारगम झिल्ली में होकर विलयन में प्रवेश होने को रोकने के लिए विलयन पर लगाया गया आवश्यक बाह्य दाब ज्ञात किया जाता है और परासरण को रोकने के लिए विलयन पर लगाया गया आवश्यक अतिरिक्त दाब ही विलयन का परासरण दाब कहलाता है। ठीक है, तो ये इसकी पूरी थ्योरी पढ़ सकते हो आप। देखो इसे चित्र सहित समझने का प्रयास करते हैं। तो अतिरिक्त दाब जो होता है वही परासरण दाब होता है, इसी को हम ज्ञात करेंगे इस विधि द्वारा। ठीक है, तो देखो इस विधि को समझते हैं। तो देखो ये आपका पूरा चित्र है इसका, ठीक है, ये आपकी एक, ठीक है, पूरा चित्र है, देख सकते हो यहाँ पे आपका ये पूरा चित्र है इसका, ठीक है, स्टील के पात्र में है, ठीक है। और यहाँ पे जो अंदर देख रहे हो ये आपकी अर्धपारगम झिल्ली है, ठीक है, पहले सरंध्र नली है, फिर उस पे अर्धपारगम झिल्ली जमी होती है, ठीक है। ये केस नली लगी हुई है, ये आपका है क्या, थिसल फनल के आकार की एक नली लगी हुई है और यहाँ पे पिस्टन लगा है जिससे दाब लगाएंगे, ये दाब गेज है जिससे दाब को पढ़ेंगे, ठीक है। यहाँ पे आपका विलयन है और अंदर विलायक है, ठीक है। थ्योरी पढ़ो फिर समझते हैं पूरा। तो देखो इसकी थ्योरी पढ़ते हैं। कह रहा इस उपकरण में एक सरंध्र नली होती है जिसके छिद्रों में, देखो ये एक सरंध्र नली होती है जिसके छिद्रों में कॉपर फेरोसाइनाइड की झिल्ली अर्धपारगम झिल्ली जमी रहती है। देख सकते हो सरंध्र नली में आपको एक झिल्ली जमी हुई दिख रही है जिसे अर्धपारगम झिल्ली कहते हैं। और यह सरंध्र नली स्टील के एक मजबूत पात्र में लगी होती है। जो पूरा पात्र देख रहे हो आप, ये स्टील का एक मजबूत पात्र है, ठीक है। यह सरंध्र नली स्टील के एक मजबूत पात्र में लगी होती है जो बाह्य जैकेट का कार्य करती है। और स्टील के पात्र में एक पिस्टन पी और दाब गेज लगा होता है। देखो ये पी पिस्टन है आपका, ठीक है, जिससे दाब लगाएंगे, और दाब गेज जो है ये लगा होता है जिससे दाब को पढ़ लेंगे, ठीक है। तो इसी से आप दाब ज्ञात करोगे। सरंध्र नली के एक सिरे पर थिसल फनल की आकृति की एक नली, ठीक है, डाटदार नली, और दूसरे सिरे पर एक केस नली लगी होती है। देख सकते हो ये थिसल फनल के आकार की एक नली है, ठीक है, ये वाली, और इधर वाली आपकी केस नली है, ठीक है। तो ये दो नलियां लगी होती हैं। तो देखो दाब गेज लगा होता है सरंध्र नली के एक सिरे पर थिसल फनल की आकृति की एक डाटदार नली और दूसरे सिरे पर एक केस नली लगी होती है, ठीक है। तो ये इसके पूरे चित्र का अभी सिस्टम आप समझ रहे हो क्या कौन सा है, ठीक है। यहाँ से देखो आप बताते हैं आपको, देखो ये जो आपकी सरंध्र नली है और अर्धपारगम झिल्ली लगी हुई है, यहाँ पे आपको पता है विलायक भरा होता है। अब विलायक का अर्धपारगम झिल्ली में होकर विलयन की ओर क्या होगा, प्रवाह होगा। तो यह क्रिया कहलाएगी परासरण की, ठीक है।
जब आपका विलायक विलयन की ओर जाता है तो आपको पता है वह क्रिया क्या होती है, परासरण की। और जब यहाँ परासरण की क्रिया को रोकना होगा तो ऊपर से क्या लगाएंगे, पिस्टन द्वारा दाब लगाएंगे और फिर उसे दाब गेज में हम लोग पढ़ लेंगे। तो इसी, इस विधि बर्कले और हार्टले की विधि द्वारा इसी तरह से आप दाब गेज पढ़ सकते हो। इसी तरह से देख सकते हो ये आपका जब आपका केस नली पे आपका जब मतलब विलायक विलयन की ओर जाने लगता है तो केस नली पे भी प्रवाह नीचे की ओर आने लगता है, ठीक है। तो ये इसकी पूरी थ्योरी है, देख सकते हो। सरल नली स्टील के एक मजबूत पात्र में लगी होती है जो बाह्य जैकेट का कार्य करती है। स्टील के पात्र में पिस्टन पी और दाब गेज लगा होता है। सरल नली के एक सिरे पर थिसल फनल की आकृति की एक दारदार नली और दूसरे सिरे पर एक केस नली लगी रहती है, ठीक है। तो ये इसकी पूरी थ्योरी है, तो देख सकते हो इसको, ठीक है। पूरा ये है आपका, देख सकते हो यहाँ पर से आप दाब गेज द्वारा इसके जो बाह्य दाब लगाया जाता है उसको भी पढ़ सकते हो। तो ये है आपकी बर्कले और हार्टले की विधि, पूरा चित्र सहित आप इसकी थ्योरी लिख सकते हो, ठीक है। और आपकी ये ऐसी विधि है जिससे आप क्या कर सकते हो, परासरण दाब को ज्ञात कर सकते हो, ठीक है। ये जो विलायक आपका विलयन की ओर जाता है, यह क्रिया परासरण होती है, ठीक है। तो ये है परासरण दाब निर्धारण की बर्कले और हार्टले विधि। तो यार वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। और भी इसके वाला अगर पहले वाला परासरण का वीडियो देख लोगे तो ये टॉपिक और अच्छे से आपको समझ में आएगा। तो okay, thanks for watching this video.